Back to the channel dear student. देखिए स्पेलिंग एरर कह लें या मिस स्पेल्ड वर्ड कह लें, यहाँ से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। कई बार ऐसा होता है ना कि पैसेज में आपको एक वर्ड हाईलाइट करके दे देता है, उसका सही मीनिंग करके या कि फिर स्पेलिंग करके पूछ देता है, या कि फिर डायरेक्टली पूछ देता है। चार ऑप्शन होते हैं, उसमें से तीन गलत होता है, एक सही होता है, या कई कई बार तीन सही होता है, एक गलत होता है, उसमें से आपको बताना होता है। तो आइए देखते हैं इस प्रकार क्वेश्चन पूछता है। इसमें देखिए एक ऐसा शब्द है ना, रिसीव, ये कई बार पूछा गया, इसलिए हमने इसको आज के इस फर्स्ट क्लास में फर्स्ट नंबर पे ही इसको हमने रखा है। रिसीव का मतलब होता है प्राप्त करना, R E C E I V E. यहाँ पर खेल हो जाता है कि ई आई की जगह आई ई देता है, जिससे कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसकी सही स्पेलिंग देख लीजिए। अगर रिसीव की सिनोनिम पूछ ले तो आप बता सकते हैं एक्सेप्ट या कि फिर कलेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला है कि मेंटेनेंस। मेंटेनेंस का मतलब होता है रख रखाव। स्पेलिंग देख लेंगे, M A I N T E N A N C E. यहाँ से एक एरर हो, हो जाता है, ए गायब कर देता है, कई बार एन सी ई करके दे देता है, ठीक है। तो मेंटेनेंस की स्पेलिंग ध्यान देंगे। अच्छा, लास्ट में हम आपको ये भी बता देंगे कि कैसे आप स्पेलिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। लास्ट में क्या अभी बता देते हैं, इसके बाद देख, इसके बाद बताते हैं, इसको समझ लेते हैं पहले। अचीव लिखा हुआ है, A C H I E V E. देखिए यहाँ पर आई ई जो है ना, ई आई करके कंफ्यूज करता है, बट आई ई ही सही होता है। अचीव का मतलब होता है कोई भी चीज़ प्राप्त करना, बट कैसे, आसानी से नहीं, मेहनत करके, किसी कार्य को मेहनत व कौशल के द्वारा संपन्न करना, दैट इज अचीव। नेक्स्ट है कि अप्रोप्रिएट, क्या है अप्रोप्रिएट। अप्रोप्रिएट की स्पेलिंग देखेंगे, इसमें डबल पी है, A double P R O P R I A T E. चूँकि आपके एग्जाम में ना डबल लेटर वाले, अ, शब्द ज़्यादातर करके पूछा जाता है, तो अप्रोप्रिएट का मतलब होता है उपयुक्त। देखिए स्पेलिंग इंप्रूव करने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका है ना इन स्पेलिंग्स को लिख करके प्रैक्टिस करना। जैसे हमने बताया स्लगिश, तो स्लगिश आप किसी रफ पर अपने पेन से कम से कम चार पाँच पर लिखेंगे तो डेफिनेटली वो आपके माइंड में छप जाएगा। और जब आपके एग्जाम में दिखेगा ऐसा स्पेलिंग तो उसको क्या करना है कि आपको बिना अदर ऑप्शन को देखे आपको वहाँ पर जो एक रफ सीट मिलती है वाइट कलर की, उस पर आप अपने पेन या पेंसिल से लिख करके अपनी जो सही स्पेलिंग है उससे मैच करा सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन में इधर उधर करके कन्फ्यूज करता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि डबल जी लिखा हुआ है, ऑप्शन में आपको सिंगल जी दे देगा, किसी में आई गायब कर देगा, तो इसलिए कंफ्यूज वहाँ पर होते हैं। तो लिखेंगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा। स्लगिश का मतलब क्या होता है सर? स्लगिश का मतलब होता है बहुत ही सुस्ती ढंग से, जिसको ढीला ढाला भी कह सकते हैं। S L U double G I S H याद रखेंगे। अगला है चैलेंज। चैलेंज इतना आसान स्पेलिंग, बट इसको हमने इसलिए रखा क्योंकि ये दो बार पूछा जा चुका है अब तक Airforce में, इसलिए इसको हमने शामिल किया। क्योंकि डबल एल इसमें भी है, C H A double L E N G E, यहाँ पर ए एन जी ई दे करके कंफ्यूज करता है, ठीक है। कभी-कभी सिंगल एल भी दे देता है।
यहाँ पर लिखा हुआ है रिसिप्ट, बट पढ़ेंगे इसको रिसीट। क्या पढ़ेंगे? रिसीट। रिसीट का मतलब होता है रसीद। जब भी कुछ आप पैसा वैसा किसी को पेड करते हैं तो उसके बदले में जो पावती मिलती है उसको रसीद बोलते हैं, इंग्लिश में रिसीट बोलते हैं, और लिखाता है रिसिप्ट। पढ़ते हैं रिसीट है, R E C I P T, यहाँ पर टी साइलेंट हो, पी साइलेंट होता है, ठीक है, रिसीट। नेक्स्ट देखते हैं वॉयलिन की स्पेलिंग पूछी जा चुकी है आपके एग्जाम में, इसलिए हमने यहाँ पर लिखा है यहाँ पर V I O L I N, violin आपको पता है कि वाद्य यंत्र है जिसको बजाते हैं। ओकेजन, ओकेजन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अवसर। इसकी स्पेलिंग देखेंगे यहाँ पर डियर स्टूडेंट, ठीक है भाई, O double C A I sorry O double C A S I O N, occasion, याद रहेगा। नेक्स्ट की तरफ देखते हैं इनोसेंट। इनोसेंट की स्पेलिंग क्या है? I double N O C E N T. क्या लिखा है sir? I double N O C E N T, I double N O C E N T. Innocent का मतलब होता है निर्दोष, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो टेन स्पेलिंग एरर से है आपके सामने है, आप इनको ना दसों को लिख लिख करके प्रैक्टिस करा कर लीजिए, क्योंकि हम पाँच छः क्लास और आपको दे देंगे, मतलब कि पचास साठ हो जाएगा आपके पास, तो उसी में से आपके एग्जाम में आएगा, ठीक ना। बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड है। बाकी कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चैनल पर तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।